नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel smart PK education centre में। तो आज हम इस वीडियो में जो बात करने जा रहे हैं वो आपकी नई कॉलेज लाइब्रेरियन भर्ती और नई पीटीआई भर्ती 2023 के बारे में बात करने वाले हैं। शुरुआत करने से पहले एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। काफ़ी लंबे समय से राजस्थान में क्या है, लाइब्रेरियन कॉलेज लाइब्रेरियन वैकेंसी का क्या है इंतज़ार हो रहा था। कॉलेज लाइब्रेरियन और जो आपके पीटीआई है, इन भर्तियों की घोषणा है उसको तीन साल हो गए हैं, यानी तीन साल पहले इन भर्तियों की क्या है घोषणा हो चुकी थी, लेकिन अभी तक ये भर्तियां हैं क्या है पूरी नहीं हुई है, जिसका मुख्य कारण था नियमों में संशोधन। नियमों के कारण ये भर्तियां आपकी अटकी हुई थी। बात करते हैं इस न्यूज़पेपर कटिंग की। नियमों के फेर में अटके हुए थे पद, नियमों में संशोधन के बाद अब जल्द ही भरे जाने की संभावना। तीस साल बाद कॉलेजों को दो सौ सैंतालीस लाइब्रेरियन मिलेंगे और साथ में दो सौ सैंतालीस ही क्या है पीटीआई के पद भरे जाएंगे। राज्य के सरकारी कॉलेजों को अब जल्द ही दो सौ सैंतालीस पुस्तकालय अध्यक्ष और दो सौ सैंतालीस ही शारीरिक प्रशिक्षक अनुदेशक मिलने का रास्ता साफ हो गया है। नियमों के फेर में अटके ये पद अब जल्द ही भरे जाने की संभावना है। राज्य कैबिनेट ने नियमों में संशोधन को हरी झंडी दे दी है। ऐसा माना जा रहा है कि राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी जो आरपीएससी है, आगामी कॉलेज शिक्षा विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर होने वाली भर्ती के साथ पीटीआई एवं लाइब्रेरियन की भर्ती भी करा सकता है। यानी आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर का जो notification जारी करेगा उसी के साथ आपके एक तो लाइब्रेरियन और दूसरी पीटीआई दोनों के पद सेम है, दो सौ सैंतालीस, दो सौ सैंतालीस पीटीआई और दो सौ सैंतालीस ही पद लाइब्रेरियन के वैकेंसी आपकी कॉलेज लाइब्रेरियन कॉलेज पीटीआई की आने वाली है। इन भर्ती की बात करें तो न्यूनतम जो शैक्षणिक योग्यता है उनकी भी बात कर लेते हैं।
लाइब्रेरियन में आपको पचपन प्रतिशत अंक, पचपन प्रतिशत अंकों के साथ M L I S, master in library and information science, सूचना विज्ञान या फिर जो आपका प्रलेखन विज्ञान में जो स्नातकोत्तर उपाधि है यानी जो एम एल I S है आपके पास होनी आवश्यक है। एम एल I S में आपके पास पचपन प्रतिशत अंक क्या है, आवश्यक है। इसी के साथ नेट यानी जो नेट एग्ज़ाम है वो आपका क्लियर हो, इसके साथ ये नहीं है तो फिर आपका एसलेट होना चाहिए, ये भी नहीं है तो जो सेट परीक्षा, जो सेट एग्ज़ाम आपका हाल ही में आयोजित किया गया था, जो सेट एग्ज़ाम, सेट, एसलेट या फिर नेट, इन तीनों में से एक एग्ज़ाम आपको पास करना आवश्यक है। इसी के साथ पचपन प्रतिशत अंकों के साथ एम एल I S, साथ में पुस्तकालय में जो कंप्यूटरीकरण है उसका आपको नॉलेज होना चाहिए, बेहतर आपका शैक्षणिक रिकॉर्ड भी आवश्यक है। तो ये योग्यता आपके कॉलेज लाइब्रेरियन वैकेंसी 2023 के लिए रखी गई है। दूसरी ओर बात करें पीटीआई के लिए, तो पीटीआई के लिए क्या है, शारीरिक शिक्षा व खेलकूद विज्ञान अथवा शारीरिक शिक्षा अथवा खेलकूद विज्ञान में पचपन प्रतिशत अंकों के साथ स्नातकोत्तर उपाधि या फिर साथ में नेट स्लेट अथवा सेट परीक्षा क्या है, उत्तीर्ण अंतर विश्वविद्यालयी अंतर विश्वविद्यालयी प्रतिस्पर्धाओं अथवा राज्य राष्ट्रीय चैंपियनशिपों में विश्वविद्यालय या फिर कॉलेज का प्रतिनिधित्व करने का रिकॉर्ड आपके पास पीटीआई, कॉलेज पीटीआई के लिए क्या है, आवश्यक है। कॉलेज लाइब्रेरियन के दो सौ सैंतालीस है और कॉलेज पीटीआई के कितने हैं, दो सौ सैंतालीस पद है। तीस साल पहले हुई थी भर्ती, यानी जो कॉलेज पीटीआई की भर्ती है वो तीस साल पहले हुई थी और ये तीस साल बाद ही आपके क्या है, लाइब्रेरियन और पीटीआई दोनों की भर्ती दो सौ सैंतालीस पदों पर होने जा रही है। तो बड़ी खुशखबरी है राजस्थान के सभी बेरोजगार अभ्यर्थियों के लिए। तीन साल पहले हुई थी भर्ती की घोषणा। प्रदेश के बेरोजगारों की परेशानी के संबंध में दैनिक भास्कर के गत उनतीस नवंबर के अंक में तीस साल से कॉलेज लाइब्रेरियन भर्ती नहीं, प्रदेश में 460 में 434 पद रिक्त शीर्षक से समाचार प्रकाशित किया गया था। इसमें बताया गया था कि करीब तीन साल पहले फरवरी 2019 को जो शिक्षा मंत्री थे भंवर सिंह भाटी, इनके द्वारा Librarian pti और असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती करने की घोषणा की गई थी। उसके बाद नियमों में संशोधन नहीं होने के कारण ये भर्तियाँ क्या है अभी तक अटकी हुई थी। अब इन नियमों को क्या है जो स्वीकृति है वो मिल चुकी है और ये वैकेंसीज आपकी क्या है जल्द आने वाली है। शारीरिक प्रशिक्षक अनुदेशक के दो सौ सैंतालीस, पुस्तकालय अध्यक्ष के दो सौ सैंतालीस पदों पर भर्ती की जाएगी। प्रदेश के 490 सरकारी कॉलेजों में सरकारी शिक्षकों के दो सौ बहत्तर पद स्वीकृत है, बाईस ही कार्यरत है, दो सौ बहत्तर में से बाईस। दो सौ पचास पद रिक्त है। कॉलेज में पुस्तकालय अध्यक्ष के दो सौ चौहत्तर पद स्वीकृत है, जिनमें से 26 पदों पर ही वर्तमान में पुस्तकालय अध्यक्ष कार्यरत है, जबकि सहायक पुस्तकालय अध्यक्ष के केवल तीन पद ही स्वीकृत है। तो ये वैकेंसी आपकी क्या है जल्द आने वाली है। पद कितने होंगे? दो सौ सैंतालीस। शैक्षणिक योग्यताएँ क्या होगी वो आप सभी को बता दी है। सेट एग्ज़ाम आपके लिए अच्छा प्रयास था राजस्थान सरकार का, जो कॉलेज लाइब्रेरियन भर्ती से करवाया गया। सभी को क्या है इसका फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि जिन्होंने सेट क्लियर किया है। केवल छः प्रतिशत ही सेट एग्ज़ाम में आपके क्या है पास है वो किए जाएंगे। कितने? छः प्रतिशत। प्रत्येक सब्जेक्ट में कितने? छः प्रतिशत। तो ये वैकेंसी आपको सेट जिन्होंने क्लियर की है, क्लियर होगी जिनकी, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने नेट की है, एसलेट की है, वो सभी क्या है इस वैकेंसीज के लिए क्या है पात्र हैं, योग्य हैं।